So guys, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास jio की सिम है और आपके jio की सिम में 5G जो इंटरनेट है वो नहीं चल पा रहा है, ठीक है, आपको problem आ रही है, तो उसके लिए फर्स्ट सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ। चार से पाँच सॉल्यूशन बताऊंगा, प्रॉपर आपका वर्क हो जाएगा, जो आपका 5G work करने लग जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको सेटिंग में आना है, मैं स्टार्टिंग से बताता हूँ आपको। सेटिंग में आइए, सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर SIM card and mobile network है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ से अपनी jio की सिम सेलेक्ट करिए। नीचे आप देख पाएंगे यहाँ पर प्रेफर नेटवर्क टाइप है, यहाँ पर आना है आपको। आपका यहाँ पर सेलेक्ट होगा प्रेफर एल टी, तो आपको यहाँ पर प्रेफर 5G पर सेलेक्ट कर लेना है। Then उसके बाद यहाँ पर access point name, A P N setting होगी, इस पर क्लिक करिए। डायरेक्टली इस पर क्लिक करने के बाद रीसेट है, रीसेट पर क्लिक कर दीजिए। अपनी ए पी एन सेटिंग जो है उसको रीसेट कर लीजिए। देख सकते हैं कुछ इस तरह से रीसेट करके यहाँ पर सेलेक्ट कर दीजिए, फिर बैक आ जाइए। अब यहाँ पर आपने दोनों काम कर लिए हैं, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको सेटिंग्स में ही आना है। मोबाइल की सेटिंग में ही आने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर अबाउट फ़ोन है और यहाँ पर आपका जो मोबाइल का वर्जन है उसको देखना है, आपका जो मोबाइल है वो अपडेट मांग रहा है या नहीं। अगर देख सकते हैं अपडेट नहीं मांग रहा है, जैसे मुझे दिखा रहा है नो अपडेट अवेलेबल। अगर आपको अपडेट दिखा रहा है तो मेक श्योर आप अपने मोबाइल के वर्जन को अपडेट कर लें, अ, क्योंकि पुराने वर्जन में 5G वगैरह नहीं चलता, तो मे भी हो सकता है आपके मोबाइल के अंदर जैसे वर्जन चेंज होगा तो आपका 5G support करने लग जाए। तो आप ये काम करके देख सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, एक काम आप कर सकते हैं, आपको अगर पता है आपके जो एरिया में मोबाइल में, आपका मोबाइल भी 5G और आपके एरिया में भी 5G working है, तो आपको क्या करना है उसके लिए, ठीक है, प्ले स्टोर में आइए। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर आपको आ, सर्च करना होगा, आपको यहाँ पर लिखना है आपकी जो एप्लीकेशन है jio, ठीक है, माई jio यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। माई jio देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ से ओपन करने के बाद यहाँ पर रेट this app लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक, फर्स्ट स्टार पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपकी जो problem है वो लिख देनी है आपको, ठीक है। यहाँ पर लिख सकते हैं कुछ इस तरह से लिखना होगा। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने सिटी और विलेज लिखा हुआ है, यहाँ पर अपना सिटी और विलेज का नाम लिख दीजिएगा आगे। और यहाँ पर जो आपके पास मोबाइल है वो आप यहाँ पर लिखिएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं ब्रैकेट में मैंने लिखा हुआ है Redmi 11 Prime 5G। तो उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, अपना मोबाइल नंबर लिख देना है। जो आपका मोबाइल नंबर है जिसमें आपको problem आ रही है, jio का जो नंबर है वो आपको यहाँ पर लिखना होगा, वो ऑन भी होना चाहिए जिससे आपको कॉन्टैक्ट कर पाए वो जो है jio की जो टीम है। उसके बाद यहाँ पर ऊपर पोस्ट है लिखा, पोस्ट पर करके इसको पोस्ट कर दीजिएगा। Then उसके बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। अब यहाँ से बैक आने के बाद नीचे आपको देखने को मिलेगा ऐप सपोर्ट, इस पर क्लिक करना है। चाहे तो आप फ़ोन नंबर देखने को मिल रहा है आपको, यहाँ से आप बात कर सकते हैं, नहीं तो आप ईमेल पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप ईमेल पर क्लिक, ईमेल पर क्लिक करेंगे आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे आपकी जीमेल पर। जीमेल पर रिडायरेक्ट होने के बाद आपको एक रिपोर्ट सबमिट करनी है। ये वो रिपोर्ट है, यहाँ पर सिटी विलेज आपको देखने को मिल रहा है।
तो यहाँ पर अपना सिटी विलेज लिखिए, अपना मोबाइल जो कौन सा है वो यूज़ करते हैं वो लिख दीजिए। यहाँ पर इसको डिलीट करके अपना नंबर लिख दीजिए जो मैंने आपको बताया जो आप यूज़ कर रहे हैं। वो लिखने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है और इसको पोस्ट कर देना है, ठीक है। इसको आपको सेंड कर देना है मेल आईडी को, ठीक है, मेल को। तो उसके बाद आपको एक और काम करना है, आपको जो है क्रोम ब्राउज़र में आना है। क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद यहाँ पर आपको लिखना होगा jio रिपोर्ट। आपको यहाँ पर देख सकते हैं लिखना है jio रिपोर्ट। आपके सामने सबसे ऊपर एक लिंक देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप इस पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे, आपको नीचे आना है और यहाँ पर देखने को मिल रहा है चैट विद jio केयर, इस पर आपको क्लिक कर देना है चैट विद jio केयर पर। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे यहाँ पर, मोबाइल कस्टमर, फाइबर कस्टमर। आपको मोबाइल कस्टमर पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर कस्टमर jio के jio केयर से आप बात कर सकते हैं। जो भी आपकी problem होगी आप यहाँ पर डिस्क्राइब कर सकते हैं कि आपको क्या-क्या problem आ रही है, 5G से रिलेटेड problem आ रही है तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो अपनी पूरी डिस्क्राइब कर दीजिएगा, आपका सोल्यूशन मिल जाएगा jio वालों की तरफ से। बस आज के वीडियो में आप यही बताना था। अगर आपको फिर भी कोई problem आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन जरूर लेके आऊँगा। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you.